9 जुलाई है और 9 जुलाई से रिलेटेड सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर को हम लोग पढ़ेंगे और उससे जुड़े हुए तथ्यों को समझेंगे। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, किस देश ने विश्व स्वास्थ्य संगठन से अलग होने के लिए संयुक्त राष्ट्र महासचिव को पत्र लिखा है? तो अमेरिका जो है विश्व स्वास्थ्य संगठन से अलग होने के लिए पत्र लिखा है, यानी यहाँ पर ऑप्शन ए अमेरिका सही है। विश्व स्वास्थ्य संगठन के साथ संबंध समाप्त करने के लिए अमेरिकी राष्ट्रपति ट्रंप के नेतृत्व वाले प्रशासन ने अमेरिकी कांग्रेस को 7 जुलाई 2020 को आधिकारिक अधिसूचना प्रदान की है। अधिसूचना के अनुसार अमेरिकी सरकार ने संयुक्त राष्ट्र के महासचिव को 6 जुलाई 2021 तक WHO से अलग होने के लिए अपना नोटिस दे दिया है। बता दें कि WHO से सदस्यता की समाप्ति एक वर्ष की प्रक्रिया होगी, क्योंकि कई कारकों के बीच आने वाली संभावना है जिसमें डोनाल्ड ट्रंप के नेतृत्व वाले प्रशासन का नियंत्रण नहीं होगा। ऐसा ही एक कारक नवंबर 2020 में होने वाला राष्ट्रपति चुनाव है। अगर ट्रंप हार जाते हैं और डेमोक्रेटिक पार्टी के उम्मीदवार जो कि बिडेन हैं को संयुक्त राष्ट्र अमेरिका का राष्ट्रपति चुना जाता है तो अमेरिका WHO के सदस्य के रूप में बना रहेगा, क्योंकि बिडेन ने सार्वजनिक रूप से इसकी घोषणा की है कि उन्हें राष्ट्रपति के रूप में चुने जाने पर वे अमेरिका को विश्व स्वास्थ्य संगठन से पुनः जोड़ेंगे। बता दें कि विश्व स्वास्थ्य संगठन के वार्षिक बजट में अमेरिका सर्वाधिक 450 मिलियन डॉलर का योगदान देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत सरकार ने प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना के तहत मुफ्त गैस सिलेंडर लेने की समय सीमा कितने महीने और बढ़ा दी है? तो भारत सरकार ने तीन महीने और मुफ्त गैस सिलेंडर लेने की समय सीमा बढ़ा दी है, यानी यहाँ ऑप्शन ए सही है, तीन महीने। सरकार ने प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना के लाभार्थियों द्वारा तीन मुफ्त गैस सिलेंडर लेने की समय सीमा बढ़ा दी है। अब लाभार्थी इस साल सितंबर तक मुफ्त सिलेंडर का लाभ उठा सकते हैं। इससे पहले लाभार्थी केवल जून तक यह सुविधा ले सकते थे, लेकिन इस निर्णय से देश में लगभग सात करोड़ चालीस लाख परिवारों को मुफ्त गैस सिलेंडर की सुविधा मिल सकेगी। बता दें कि अभी हाल ही में प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी द्वारा गरीब कल्याण अन्न योजना को नवंबर माह तक लागू रहने की घोषणा की गई है। गरीब कल्याण अन्न योजना के तहत पाँच केजी चावल या गेहूं और एक केजी चना प्रति व्यक्ति के हिसाब से हर महीने दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गंगा नदी के पुनरुद्धार के लिए विश्व बैंक कितने करोड़ रुपए उपलब्ध कराएगा? तो विश्व बैंक 40 करोड़ रुपए उपलब्ध करा रहा है, यानी ऑप्शन यहाँ पर भी सही है, 40 करोड़। गंगा के पुनरुद्धार के लिए विश्व बैंक 40 करोड़ डॉलर उपलब्ध कराएगा। द्वितीय राष्ट्रीय गंगा नदी बेसिन परियोजना से नदी में प्रदूषण कम करने में मदद मिलेगी और नदी के बेसिन क्षेत्र का प्रबंधन मजबूत होगा। इस क्षेत्र में लगभग 50 करोड़ लोग रहते हैं। विश्व बैंक के 40 करोड़ डॉलर में 38 करोड़ 10 लाख डॉलर का ऋण होगा और 10 करोड़ 90 लाख डॉलर की प्रस्तावित गारंटी होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने देहिंग पटकाई वन्यजीव अभयारण्य को एक राष्ट्रीय उद्यान के रूप में अपग्रेड करने का निर्णय लिया है? तो असम राज्य ने यह निर्णय लिया है, यानी ऑप्शन ए असम यहाँ पर सही है। असम सरकार ने देहिंग पटकाई वन्यजीव अभयारण्य को एक राष्ट्रीय उद्यान के रूप में अपग्रेड करने का निर्णय लिया है। देहिंग पटकाई वन्यजीव अभयारण्य का क्षेत्रफल एक सौ ग्यारह दशमलव नौ चार दो वर्ग किलोमीटर है और यह देहिंग पटकाई एलिफेंट रिजर्व की परिधि के अंदर अवस्थित है। यह अभ्यारण्य ऊपरी असम के कोयले व तेल समृद्ध जिलों में फैला हुआ है। बता दें कि यह अभ्यारण्य अपग्रेड होने के बाद असम का छठा राष्ट्रीय उद्यान होगा, जबकि अन्य पांच राष्ट्रीय उद्यान काजीरंगा, नामेरी, मानस, औरंग और डिब्रू साई खोवा हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दस्तावेजों को स्कैन करने के लिए किस राज्य सरकार ने सेल्फ स्कैन ऐप लॉन्च किया है? तो पश्चिम बंगाल सरकार ने सेल्फ स्कैन ऐप लॉन्च किया है, या यानी यहाँ पर ऑप्शन सी पश्चिम बंगाल सही है। पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने सेल्फ स्कैन नामक एक नया मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च किया है। यह नई एप्लीकेशन दस्तावेजों को स्कैन करने के लिए राज्य के सूचना प्रौद्योगिकी विभाग द्वारा विकसित की गई है। केंद्र सरकार द्वारा उनसठ चीनी मोबाइल एप्लीकेशन पर प्रतिबंध लगाने के चलते यह मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय रेलवे ने नेट जीरो कार्बन एमिशन का लक्ष्य कब तक रखा है?
तो 2030 तक इसका लक्ष्य रखा है, यानी ऑप्शन यहाँ पर सी 2030 सही है। भारतीय रेलवे ने अपनी दशकों से पड़ी खाली जमीनों पर सोलर पावर प्लांट लगाने का फैसला किया है। रेलवे इस महत्वाकांक्षी कांक्षी प्रोजेक्ट के माध्यम से ट्रेनों से सोलर पावर से चलाने की योजना पर काम कर रहा है। रेलवे ने 2030 तक net zero carbon emission mass transportation network बनाने का लक्ष्य रखा है। रेलवे ने अब तक देश में और ऊर्जा की मदद से कई रेलवे स्टेशनों की बिजली की ज़रूरतों को पूरा किया है। बता दें कि विश्व का पहला ऐसा रेलवे प्लेटफॉर्म बन जाएगा भारत में जो पूर्णतः सोलर से चलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व चॉकलेट दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व चॉकलेट दिवस 7 जुलाई को मनाया जाता है, यानी ऑप्शन यहाँ सी सही है। हर साल 7 जुलाई को दुनिया भर में विश्व चॉकलेट दिवस मनाया जाता है। यह दिन हमारे जीवन में चॉकलेट की मौजूदगी के लिए मनाया जाता है। पहला अंतर्राष्ट्रीय चॉकलेट दिवस साल 2009 में मनाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 8 जुलाई को किस राज्य में किसान दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो आंध्र प्रदेश में 8 जुलाई को किसान दिवस के रूप में मनाया जाता है, यानी यहाँ पर ऑप्शन बी आंध्र प्रदेश सही है। आंध्र प्रदेश के चौदहवें मुख्यमंत्री वाई एस राजेश्वर रेड्डी की जयंती को युवंत दिनोत्सव अर्थात किसान दिवस के रूप में मनाया जाता है। यह दिवस पहली बार 2019 में मनाया गया था, जब आंध्र प्रदेश के वर्तमान मुख्यमंत्री वाई एस जगन मोहन रेड्डी ने एक सरकारी आदेश जारी किया था। तो यहाँ पर जानते हैं कि वाई एस राजशेखर रेड्डी कौन है। एदुगुड़ी संदीप्ति राजशेखर रेड्डी को, ये इनका वाई एस राजशेखर का पूरा नाम है, एदुगुड़ी संदीप्ति राजशेखर रेड्डी को लगातार चार बार लोकसभा के सदस्य के रूप में चुना गया। उन्होंने 2004 से 2009 तक आंध्र प्रदेश के पूर्ण मुख्यमंत्री के रूप में कार्य किया और 2009 में विधानसभा चुनाव में मुख्यमंत्री के रूप में फिर से चुने गए। परंतु 2 सितंबर 2009 को वाई एस राजशेखर रेड्डी की एक हेलीकॉप्टर दुर्घटना में मृत्यु हो गई। अपने कैरियर में वह कभी भी कोई भी चुनाव नहीं हारे थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वैश्विक रियल्टी पारदर्शिता सूचकांक में भारत किस स्थान पर है? तो भारत इसमें चौंतीसवें स्थान पर है, यानी ऑप्शन यहाँ पर भी सही है, चौंतीसवें।
रियल एस्टेट बाजार से जुड़े नियामकीय सुधार, बाजार से जुड़े बेहतर आंकड़े और हरित पहलों के चलते देश की रैंकिंग में यह एक अंक का सुधार हुआ है। भारत की रैंकिंग साल 2018 में पैंतीसवें थी, साल 2016 में छत्तीसवें थी और साल 2014 में उनतालीसवें थी। सूचकांक में कुल निन्यानवे देशों की रैंकिंग की गई है। इसमें शीर्ष स्थान पर ब्रिटेन है, इसके बाद अमेरिका है। पाकिस्तान इस पर इस सूची में तिहत्तरवें स्थान पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कक्षा 9 से 12 के लिए पाठ्यक्रम में 30% की कटौती कर दी गई है। केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड सीबीएसई ने कोविड 19 लॉकडाउन के दौरान शैक्षणिक नुकसान के लिए 9 से 12 तक की कक्षा के लिए पाठ्यक्रम को 30% कम कर दिया गया है। कितना? जो कक्षा 9 से 12 के क्लास का पाठ्यक्रम है, पढ़ाने का विषय है, उसमें 30% की कटौती कर दी गई है। सीखने की उपलब्धि के महत्व को ध्यान में रखते हुए, मुख्य अवधारणा को बरकरार रखते हुए पाठ्यक्रम की युक्ति संगत बनाने को भी निर्णय दिया गया है। ये किसके तहत किया गया है? ये केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड के तहत किया गया है। ये था आज का हमारा प्रमुख मोस्ट इम्पॉर्टेंट करंट अफेयर। हमारे इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर, लाइक और कमेंट करें और अगर हमारे इस आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें।